Welcome to studyrapid. आप सबका स्वागत है studyrapid में। studyrapid में अब हमने शुरुआत किया है UPTET के एग्जाम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। वैसे सेकंड वीडियो है, हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन हम बना रहे हैं इस समय, तो आप लोग सपोर्ट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में। जो क्वेश्चन हम इंक्लूड करेंगे वो इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, जो सारी किताबें होती हैं और जितने भी यूट्यूब चैनल्स आप देखते हैं उनमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वही इंक्लूड करते हैं हम अपने वीडियो में। तो वीडियो को शेयर कीजिए और आप लोग सपोर्ट कीजिए ताकि हम आपको अच्छे से अच्छे वीडियो ला सकें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो में। हम बात करेंगे पार्ट टू वीडियो में UPTET के विलोम शब्द के बारे में। देखिए, अगर आप प्रीवियस ईयर का पेपर देखते हैं तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने लगाया हुआ है स्क्रीन पर, आप देखेंगे कि प्रीवियस ईयर का जो पेपर था उसमें भी विलोम के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इसी तरह से दो से तीन क्वेश्चन विलोम के आएंगे तो आपको थर्टी नंबर में कम से कम अगर आप पच्चीस नंबर आप लाते हैं हिंदी से तो आपका जो मार्क होगा बहुत अच्छा होगा और सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाते हैं एग्जाम क्वालिफाई करने में। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है हमारा। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि सुलभ का विलोम शब्द क्या होगा। जो सुलभ है उसका जो विलोम शब्द दिया गया है वो होगा दुर्लभ। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या है कि पाक का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। पाक का मतलब पाकिस्तान मत सोच लीजिएगा, पाक का मतलब होता है उसका अपोजिट जो है वो होता है नपाक। अगला क्वेश्चन हमारा है जो कि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कृतज्ञ का विलोम शब्द क्या होगा। देखिए क्या है कि मैंने आपको बताया कि जितने भी क्वेश्चन ऑलरेडी आपने वीडियो देखे होंगे उससे कहीं अच्छे आपको क्वेश्चन मिलेंगे, क्योंकि इसमें जो भी क्वेश्चन है ये क्वेश्चन रिपीटेड आए भी हैं एग्जाम में, आने की पॉसिबिलिटी भी ज़्यादा है। यूपी टेट और सी टेट दोनों में जो ग्रामर हिंदी ग्रामर होता है उसमें ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। कृतज्ञ का जो विलोम होता है वो होता है कृतघ्न। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है, कौटिल्य शब्द का विलोम क्या होगा। कौटिल्य शब्द का जो विलोम होगा वो होगा मार्दव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है नैसर्गिक। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि जो नैसर्गिक, नैसर्गिक वर्ड है, यानी जो ये वाक्य तो हम नहीं कर रहे हैं, केवल वर्ड की बात कर रहे हैं यहाँ पे, इसका जो जो विलोम होगा वो होगा कृत्रिम। नैसर्गिक जो वर्ड है बहुत इंपॉर्टेंट है और नैसर्गिक शब्द का जो विलोम है वह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नैसर्गिक वर्ड का जो विलोम है शब्द का वो है कृत्रिम। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि दंड का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। दंड का पर्यायवाची नहीं है, यहाँ पे हम बात करेंगे विलोम की, सॉरी ये लिख दिया गया है पर्यायवाची, जो कि हम बात कर रहे हैं केवल विलोम के बारे में। तो दंड का जो विलोम होगा वो होगा क्षमा, यानी किसी को क्षमा करना वो क्या होगा, दंड का विलोम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
सूक्ष्म का विलोम क्या होगा? सूक्ष्म का जो विलोम होगा वो होगा स्थूल। आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि निर्जल का विलोम क्या होगा? निर्जल का जो विलोम होगा सजल। ये भी क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है according to your exam, specially for the UP TET. और क्षय का क्या होगा? अक्षय। क्षय का जो विलोम होगा ये होगा अक्षय। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। भाव, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। भाव का विलोम होगा अभाव। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। लुभावना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। लुभावना शब्द का जो विलोम है क्या है? घिनौना। यानी किसी को लुभाने का मतलब हुआ उसके अपोजिट जो एंटोनिम है वो क्या है? घिनौना। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है कि दक्ष शब्द का विलोम क्या होगा? दक्ष क्या होगा? अदक्ष। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ध्वंस, बहुत इंपॉर्टेंट ये वर्ड है। ध्वंस शब्द का विलोम होता है निर्माण। ध्वंस का मतलब क्या होता है? कोई चीज नष्ट कर देना, वो होता है ध्वंस। इसका जो विलोम होगा वो क्या होगा? निर्माण करना। प्रगति का विलोम क्या होगा? प्रतिगमन। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। प्रगति का विलोम होगा प्रतिगमन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रभु का विलोम क्या होगा? भृत्य। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रभु का जो विलोम होगा वो क्या होगा? भृत्य। प्रायः का विलोम क्या होगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। प्रायः का जो विलोम होगा वो होगा बहुधा। प्रायः का मतलब हुआ बहुधा, इसका जो कि विलोम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या, आधुनिक का विलोम क्या होगा? प्राचीन। आधुनिक का मतलब जानते हैं जिस युग में हम जी रहे हैं, प्राचीन का मतलब होगा बहुत ही पुराना। तो ये थे important question of the Uttar Pradesh के जो एग्जाम आने वाले हैं यूपी टेट का स्पेशली, उसमें हिंदी से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे उससे रिलेटेड ये वीडियो है। तो आप सबको वीडियो कैसा लगा? यदि आप सबको वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको मिल जाए on time. Thank you for watching.